नमस्कार फ्रेंड्स राजस्तान सरकारद्वारा जारी नए सरकुलर जिसके अकोर्डिंग जो है वो 5% MBC आरक्षन और 10% EWS आरक्षन दिया जाएगा उसी के अकोर्डिंग करमचरी चैन बोर्ड ने जो 11 परिक्षा जुलाई में होने वाली थी उन्हें इस्तागित कर दिया इसके बाद अब बारी राजस्तान लोक्स यावायो की है कि वो अब फरतम स्रेनी शिक्षक बर्ती परिक्षा के साथ क्या करता है तो आगे बढ़ने से पहले आप मारी चोटी सी रिक्वेस्ट है चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें नोटिफिके जाएगा और नए कंडिडेट्स अपीर होंगे उसके बाद में एक निशी समयावदी के बाद ये परिक्षाएं आयोजीत होगी तो इसमें कई तरह की परिक्षाएं इसमेले ताहिए सबसे बड़ी बात है कि इसमें एक लडिसी जो बरती परिक्षा उसको लेकर अभी निर परिक्षा है वो दोपर बारे बजे वाला पेपर जो है वो शंपन हो चुका है और शाम वाला पेपर अभी चल रहा है इस परकार कल और आज में जो चार पेपर हो रहे हैं वो याथावद चल रहे हैं तो इसमें शिर्फ आयमबी से आरक्षन के लिए 36 पद रिजर रखते वे यह सब निर्णे लिए तो करमशरी सेंबोर्ड की जो परिक्षा इस्तागित की गई है उनके उपर नए शिरे से आवेदन पत्र आमंत्रित किये जाएंगे और इसमें आयमबी से आरक्षन को सम्मीलित करते हुए और इसमेलित करते हुए नई विग्यप्ति जारी कर इस फोर मैं उनमें सुधार कर सकते हैं EWS आरक्षन को लागू करवाने के लिए अपना सर्टिफिकेट है वो अपलोड कर सकते हैं तो यह करेक्षन का एक तरह से मोका दिया जाएगा पुरणे स्टुडेंट्स को फिर नया कोई कारवाई करने के आवसकता नहीं है चैन बोर्ड परिक्षा को लेकर बड़ी गोशना कर सकते हैं यह परिक्षा इस्तागित हो सकती है और इन्हें में भी नए आवेदन का मोका मिल सकता है इनमें भी MBC और EWS आरक्षन लागू किया जा सकता है इस बरती से समंदित लेटेस्ट अपडेट आते हैं आपको इस चैनल प्रूप जाहिए जाहिए